हाँ, राजस्थान पॉलिटी के बहुत बेहतरीन क्लास में आपका स्वागत है। बहुत बेहतरीन क्लास है। यहाँ से जहाँ तक है दो क्वेश्चन आ सकते हैं हंड्रेड परसेंट। मैंने बहुत तगड़ा बी एस टी सी स्पेशल, मतलब जो आपके एग्जाम है तीस जून को बी एस टी सी का, उसके लिए कैप्सूल टाइप बना दिया है। प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, ढंग से पढ़ के चले जाना, बस मामला सेट है। देखो आपके टॉपिक आ रहे हैं राजस्थान पंचायती राज संस्थाएं एवं शहरी स्थानीय स्वशासन, मतलब गांव वाला जो ग्रामीण पंचायती राज भी आ रहा है और शहरी भी आ रहा है, ठीक है ना, दोनों दोनों ही अपन को पढ़ना है। आपको पता है <clears throat> अपने जो सरकार है अभी देश के अंदर, एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, केंद्र सरकार होती है, राज्यों में स्टेट गवर्नमेंट होती है, हमारी जो राज्य सरकार होती है, है ना, हर राज्य में अलग अलग सरकारें होती है, इंडिपेंडेंट है, अपना इलेक्शन करवा सकती है, खूब सारे मामले उसमें सेपरेट है, केंद्र सरकार अलग है, राज्यों की राज्य पुलिस खुद की होती है, यहाँ पर अपना रेवेन्यू खुद का जो भी आता है खुद रखती है। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आर्मी मिलिट्री होती है, रेलवेज आते हैं, नेशनल हाईवेज आते हैं, उनका सबका टोल टैक्स वगैरह जितने भी टैक्स वो अपना खुद का रखती है, वो खैर अलग सिस्टम है। तो एक तो जैसे हो गया अपने सबसे ऊपर हो गया, जैसे अगर मैं अभी बात करूँ तो मोदी सरकार हो गई, मोदी सरकार के नीचे अपन जैसे भजनलाल सरकार हो गई राजस्थान के अंदर। अब भजनलाल सरकार, भजनलाल जी क्या है, मुख्यमंत्री है, सीएम है, लेकिन ये हर गांव में नहीं घूम सकते। अब जिसका किसी गांव कहीं पर है, किसी कहीं पर है, उनके हर गांव में ढाणी ढाणी में थोड़ी सीएम पहुंच सकता है, नहीं। तो फिर ग्रामीण गांव का विकास कैसे हो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि गांव का विकास होगा तो देश का विकास होगा, और गांव में उस ढाणी ढाणी गांव गांव तक कैसे पहुंचा जाए, इसके लिए कहा गया कि चलो एक बंदा हो जो अपन को यहाँ तक इन्फॉर्म सूचना दे दे कि भाई हमारे यहाँ पर ये समस्या है वगैरह वगैरह। तो फिर अपने ग्राम पंचायतें इसकी शुरुआत करी थी, ठीक है, जिसमें अपन सबसे पहले देखो, आप सबसे पहले मोटा मोटी आप सरपंच के नाम ज़्यादा जानते होंगे, लेकिन सरपंच नीचे भी एक पोस्ट होती है जो दो चार वार्ड मिलके वार्ड पंच बोलते हैं उसको, है ना। तो वार्ड पंच हो गया, फिर सरपंच हो गया, फिर उप सरपंच हो गया, ठीक है। वो सरपंच ये पंच सारे मिलके उप सरपंच को नियुक्त करते हैं, बाकी चुनाव तो सरपंच के ही होते हैं। तो सरपंच साहब जो ऐसा मान लो मोटा मोटी सरपंच साहब इन्फॉर्म कर देंगे वहाँ के प्रधान जी को, या फिर सरपंच साहब खुद चला के आ जाएंगे अपने एमएलए के पास मिलने के लिए कि भाई हमारे गांव में सड़क नहीं है, साहब बनवाओ। तो एक एक चार पांच गाँव का एक सरपंच होता है, तो मतलब बीस हज़ार कम से कम आबादी होनी चाहिए, तो ठीक ठाक मामला है कि वो डेवलपमेंट कर सकता है। इसलिए हमने ये काम है जो हमारे देश के अंदर लागू हुआ, वो अपन बात करेंगे रिपन की। एक भला अंग्रेज था, ठीक है, जिसने एक बात कही कि भाई देखो ऐसा है कि देश के अंदर जो है ये ग्रामीण विकास अगर आपको करना है, देश का विकास करना है, तो पहले गांव का विकास करो, और वहाँ पर ये पंचायतें होनी चाहिए ताकि एक बंदा हो, जनता खुद चुने और वो वहाँ से पूरे वहाँ के इश्यूज़, वहाँ की समस्याएं लेके आपके पास में आए। तो फिर क्या हुआ आपको बताए, दो अक्टूबर की बात है, दो अक्टूबर फिफ्टी नाइन को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर थे वो, और उस टाइम पर क्या हुआ कि जो लोकसभा है, लोकसभा के अध्यक्ष हैं अपने नागौर जिले के, नागौर जिले के नाथूराम जी मिर्धा साहब है, ठीक है। तो नाथू नाथूराम जी मिर्धा लोकसभा में अध्यक्ष हैं और हमारे प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू है, तो वो भी हो सकता है, इस वजह से सारा कुछ भी हो सकता है। लेकिन नागौर के अंदर सबसे पहले पंचायती राज की स्थापना की गई दो अक्टूबर को, ठीक है। और वहाँ पर वहाँ पर एक बख्तरी गांव है नागौर जिले में, वहाँ पर पूरे राजस्थान में नहीं पूरे भारत में, पूरे भारत में सबसे पहले अगर पंचायती राज व्यवस्था स्वशासन की या पंचायती राज व्यवस्थाओं की अगर नींव रखी गई तो रखी गई राजस्थान में, राजस्थान के भी नागौर जिले में। उसके बाद आंध्र प्रदेश वगैरह वो सारे देश आ स्टेट आ गए थे, लेकिन सबसे पहले जो राजस्थान के अंदर नींव रखी गई, मिर्धा साहब उस टाइम लोकसभा अध्यक्ष थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर थे, और हमारे देश के सॉरी राजस्थान के जो मुख्यमंत्री थे वो मोहनलाल जी सुखाड़िया साहब थे, ठीक है। ये सारी बातें अपन जानेंगे, उसके बाद में स्थानीय वो शहरी जानेंगे। पहले अपन जानेंगे पंचायती राज। देखो गवर्नर जनरल उस टाइम में क्यों अंग्रेजों का राज था, तो गवर्नर जनरल व वाइस राय लॉर्ड रिपन ने भारत में स्थानीय स्वशासन की ठोस बुनियाद रखी थी। सबसे पहले अठारह सौ अस्सी बयासी के टाइम की बात है, अस्सी बयासी के टाइम पर है ना, जो इसने कहा था रिपन ने कि भाई जो है ना इसका ये क्या नाम इसका, भारत में स्थानीय स्वशासन होना चाहिए, लोकल लेवल पर जिसको पंचायती चुनाव बोलते हैं, ये पंचायती स्वशासन होना चाहिए, अच्छा रहेगा। इसीलिए स्थानीय स्वशासन का पिता या फिर पंचायती राज का पिता अगर कहा जाता है तो वो किसको कहा जाता है, लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। ये तो हिस्ट्री की बात है पहले की, जब अंग्रेजों के गुलाम थे। 1947 में आज़ादी मिल गई, उसके बाद में आगे प्रोसेस शुरू हुई। तो भारत में सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिला जो है, ठीक है, नागौर जिले का बगदरी बगदरी गांव में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 2 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया। उस टाइम पर हमारे राजस्थान के जो सीएम थे वो थे स्वर्गीय श्री मोहनलाल जी सुखाड़िया साहब, जो सबसे ज़्यादा सीएम रहे थे राजस्थान के। और देखो दो तीन बातें बन सकती है। एक, पंचायती राज की शुरुआत कहाँ पर हुई? नागौर में। कब? 2 अक्टूबर 1959 को। किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम पर। उस टाइम राजस्थान के सीएम कौन थे? सुखाड़िया जी। उस टाइम कौन, ये जो मामला रखा गया किस योजना के अंतर्गत, आपको पता है पहले कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी, है ना, और ये पंचवर्षीय योजनाएं कुल मिला के बारह पंचवर्षीय योजनाएं के द्वारा ये डेवलपमेंट होता था। हर पाँच साल की एक योजना होती थी कि हम क्या इन पाँच सालों में करने वाले हैं। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो है ना ये पंचायत राज को रखा गया। प्रश्न आ जाए तो ये भी लिख लेना साइड में, ज़्यादा नहीं है लेकिन ये रख लेना। फिर आपको पता ही है राज्य में पंचायती राज त्रिस्तरीय व्यवस्था है। शीर्ष स्तर, मध्य, ग्राम। शीर्ष के ऊपर आपको पता कौन आता है? जिला परिषद, जो जिला स्तर पर होती है, पूरा एक जिला के एक जिला परिषद होगी। जैसे अभी एट परसेंट अपन करें तो तैंतीस जिला परिषद, अभी पचास पूरे व्यवस्थित नहीं हुए, तैंतीस ही पूछे जाएंगे, ठीक है। फिर मध्य स्तर की बात करूँ पंचायत समिति की, जिसको अपन ब्लॉक स्तर या खंड स्तर बोलते हैं, ठीक है ना। खंड स्तर पर या ब्लॉक स्तर पर एक पंचायत समिति होते हैं, ठीक है। और ग्राम पर gram panchayat होती है, जो ग्राम दो तीन गाँवों का समय हो सकती है मिलकर gram panchayat. आपसे प्रश्न क्या पूछा जाएगा कि जो पंचायती राज व्यवस्था है उसके अंदर कितने स्तर है? तो तीन स्तर है। शीर्ष स्तर कौन सा? जिला परिषद, है ना, फिर पंचायत जिला पंचायत समिति पंचायत समिति होगी, और फिर आपके जिला क्या नाम gram panchayat हो गई। चलो ये तो तीन स्तर भी अपन को इजीली समझ में आ गए। थोड़ी सी इतिहास में जाते हैं जहाँ से प्रश्न का आना पक्का है। देखो हुआ क्या था एक्चुअली, 16 सितंबर 1991 को पीवी नरसिम्हा राव, ये हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर इस टाइम पर, ठीक है ना, पीवी नरसिम्हा राव है, बाद में नेहरू जी आ जाएंगे। तो पीवी नरसिम्हा राव सरकार द्वारा पंचायती राज के संबंध में तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक लोकसभा में जो है प्रस्तुत किया गया, ठीक है। अब देखो बात क्या हुई यहाँ पर, हम आ, मैं मेरा नाम आ गया मिस्टेक, जवाहरलाल नेहरू जी हमारे थे उस टाइम में प्राइम मिनिस्टर। जब ये तो बात 1959 की है, तब से सिर्फ ये शुभारंभ हुआ था, संवैधानिक प्रावधान नहीं आया था। संवैधानिक प्रावधान कब आया वो आपको समझना है, मतलब इस बात को संविधान में कब रखा गया वो बड़ी बात है। तो फिर हमारे आगे प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, आपको पता है पीवी नरसिम्हा राव, ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन करेंगे हमारे संविधान में, ठीक है, और लोकसभा के अंदर इसको प्रस्तुत किया जाएगा। फिर इस विधेयक की समीक्षा हेतु श्री नाथूराम जी मिर्धा की अध्यक्षता में संयुक्त प्रवर समिति। अब मैं आपको मोटा मोटी एक बात बता दूं कि अभी अपन ये तो बात करें नेहरू जी शुभारंभ तो करके चले गए, लेकिन संवैधानिक प्रावधान अभी हुआ नहीं। संविधान में इसको मेंशन कहाँ किया गया, तो 16 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को हमारे लोकसभा के अंदर इस प्रस्ताव को रखा गया कि भाई एक पंचायत राज व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। तो उस टाइम पर हमारे संविधान में इसके लिए संविधान संशोधन कौन सा किया गया, तिहत्तरवां, ओके, कब, उन्नीस सौ बानवे में। उस टाइम पर हुआ क्या था, इस विधेयक की समीक्षा करने के लिए नाथूराम जी मिर्धा हैं ही, वो अध्यक्ष हैं, तो उन्होंने एक समिति बनाई, संयुक्त प्रवर समिति, कि भाई बात सही है, एक बार इस पर जो है विचार विमर्श किया जाए। विचार विमर्श किया गया, मामला ठीक पाया गया, तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को लोकसभा में पास हो गया और 23 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को राज्यसभा में पास हो गया, और इस तरीके से तिहत्तरवां संविधान संशोधन पारित हो गया। क्यों? क्योंकि जब दोनों सदनों में कोई विधेयक पारित हो जाता है तो फिर आगे राष्ट्रपति जी की स्वीकृति मिलती है और वो एक्ट या कानून बन जाता है। तो अभी अपन क्या कर रहे हैं, सिर्फ तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया है, लोकसभा और राज्यसभा में पारित कर दिया। पारित की डेट जरूर याद रखनी है, बाईस और तेईस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, ठीक है ना। ये मैंने क्या लिख दिया, एक सेकंड भाई, यहाँ पर भी उन्नीस सौ बानवे ही है, ये कभी कभी गलती हो जाती है, उन्नीस सौ बानवे ही, ठीक है ना, ओके। दिसंबर उन्नीस सौ बानवे था ये, तो खैर आप समझ गए, छोटी मोटी बात तो है ना। तो दिसंबर उन्नीस सौ बानवे की बात अपन कर रहे थे, इसके बाद में अपन बात करते हैं कहाँ पर आगे, आ, ये हाँ ठीक है ओके। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन पारित हो गया। फिर क्या हुआ कि लोकसभा राज्यसभा में पारित होने के बाद में क्या होगा, वो एक्ट बनेगा, तो फिर उसको सभी राज्यों के समक्ष रखा जाएगा। तो फिर सत्रह राज्यों ने अनुमोदन कर दिया, मतलब सत्रह स्टेट ने हाँ कर दी, यस यस अच्छा प्रावधान है, होना चाहिए। फिर फाइनली और जब बात हो गई, सत्रह स्टेट की सहमति मिल गई, तो हमारे संविधान में एक दो सौ तैंतालीस अनुच्छेद है। आपसे तीन चार तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस किससे संबंधित है, तो वो आपको पता होना चाहिए वो gram panchayat से संबंधित है या फिर पंचायत चुनाव से संबंधित है। कैसा प्रश्न है, या पंचायती स्वशासन संबंधित है, कैसा भी आ जाए। दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ ओ, कुल मिला के ये सोलह अनुच्छेद हो गए, सिक्सटीन, ठीक है ना। जिसको आप हिंदी में बोलना चाहते हो दो सौ तैंतालीस, दो सौ अड़े अणे तक है, क्या क्या गड़ा च छ जे ट ठ ड ड है ना, और एक दो सौ तैंतालीस खुद है। दो सौ तैंतालीस में तो सिर्फ परिभाषाएं डेफिनेशन है कि क्या क्या पंचायती राज होता है, बाकी दो सौ तैंतालीस का और वैसे इंग्लिश बोला जाए दो सौ तैंतालीस अ ए, ठीक है ना, वहाँ शुरू होता है। तो बातें आपको समझ में आ गई। प्रश्न आएगा कि संविधान में कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत है, तो दो सौ तैंतालीस, कहाँ से कहाँ तक, दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ तक या फिर अणा तक। भाग नौ में अगर पूछे संविधान कौन से भाग में, तो नौवें भाग में। कौन सी अनुसूची में, तो ग्यारहवीं अनुसूची में। कितने कार्य हैं इस गांव ग्राम स्वशासन में, तो ध्यान रखें इस पंचायती स्वशासन के अंदर उनतीस कार्य हैं, उनतीस विषयों को समावेशित किया गया है और ये पूरा का पूरा राज्य सूची के अंदर शामिल है, राज्य सूची का विषय है gram panchayat, ठीक है ना, ओके। फिर राज्य में मार्च दो हज़ार तेईस तक अगर मैं बात करूं, ये ध्यान रखना नए जिलों के हिसाब से नहीं है, बिल्कुल अभी व्यवस्थित हुए ही नहीं है वो तो, है ना, कम ज़्यादा का मामला चल रहा है। ये अपने पहले क्या था भाई, तीन सौ पचपन पंचायत समितियां हैं, ग्यारह हज़ार दो सौ छियासठ gram panchayat है और तैंतीस जिला, हर जिले में एक एक परिषद है, तो तैंतीस जिला परिषद है। ये हमारे एट परसेंट का पूरा स्ट्रक्चर है। प्रश्न समझ में आ गया आपके? बिल्कुल। क्या पढ़ा अपन ने? स्थानीय स्वशासन, ठीक है, उसमें अपन पढ़ रहे हैं पंचायती राज। तो पंचायती राज का हमारे संविधान के कौन से अनुच्छेद मेंशन दो सौ तैंतालीस में। पंचायती राज की बात की जाए दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस ओ तक है, ठीक है, उसमें उनतीस उनतीस कार्य विषयों को शामिल किया गया ग्यारहवीं अनुसूची में और भाग नौ में। ये ध्यान राज्य सूची के अंदर ये विषय आता है, कौन सा? पंचायती राज। और फिर पूछ सकता है एट परसेंट राजस्थान में कितनी पंचायत समितियां हैं, तीन सौ पचपन है, ग्यारह सौ छियासठ ग्राम पंचायतें हैं, तैंतीस जिला परिषद हैं। फिर बात करते हैं कुछ संवैधानिक प्रावधान, हालांकि सारे आर्टिकल आपको याद नहीं करने, कुछ तो करने पड़ेंगे। दो सौ तैंतालीस में तो लिखा हुआ है कि जितने भी ये पूरी डेफिनेशंस है वो तो आपको वैसे ही पता है, दो सौ तैंतालीस के अंदर gram panchayat है, मान लीजिए, ठीक है। दो सौ तैंतालीस ए में ग्राम सभा है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ग्राम सभा से प्रश्न बहुत बार आता है, अभी मैं एक पूरी टेबल भी लिखाऊंगा। दो सौ तैंतालीस ए में ग्राम सभा है। अब प्रश्न आएगा कि ग्राम सभा में कौन कौन होते हैं, मतलब ग्राम सभा को कौन चुनते हैं, तो एक gram panchayat क्षेत्र में एक ग्राम सभा होगी, ये दो सौ तैंतालीस में ए में लिखा हुआ है। अब वो gram panchayat क्षेत्र दो तीन गांव का हो सकता है, पांच गांव मिलके भी एक gram panchayat हो सकती है। हर गांव में gram panchayat होना जरूरी नहीं है, डिपेंड करता है वहां की पॉपुलेशन कितनी है। अभी बता दूंगा आगे वो भी। जिसके सदस्य उस पंचायत में आने वाले मतदाता सूची में पंजीकृत जितने भी व्यक्ति होंगे वो ग्राम सभा में आएंगे। प्रश्न आ सकता है, तो ध्यान रखें एक gram panchayat क्षेत्र में जितनी मतदाता सूची में जिनका नाम है, जो पंजीकृत व्यक्ति है, वो ग्राम सभा में अपना चुनाव दे सकते हैं या ग्राम सभा को चुन सकते हैं।
मोटा मोटी याद रखना है कि दो सौ तैंतालीस ए में क्या है, ग्राम सभा। दो सौ तैंतालीस सी में क्या है, पंचायतों के चुनाव या संरचना। प्रश्न आ सकता है चुनाव भी तो होंगे ना भाई इनके, तो चुनाव कराएंगे जाएंगे सरपंच के इनके, तो दो सौ तैंतालीस सी में चुनाव है। दो सौ तैंतालीस डी में आरक्षण है, इसमें अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को आरक्षण है। हालांकि महिलाओं को भी अलग से आरक्षण है। महिलाओं को वैसे पहले एक बटा तीन आरक्षण था, लेकिन अब वो फिफ्टी परसेंट कर दिया दो हज़ार नौ से, ठीक है ना। तो एक बटा दो यानी कि फिफ्टी परसेंट आरक्षण महिलाओं को है, सभी वर्गों की महिलाओं को। सभी वर्गों की महिलाओं को पहले एक बटा तीन था, लेकिन वो एक बटा दो कर दिया। दो का मतलब है सौ सीट है तो पचास सीट महिलाओं की होगी, रिजर्व है वो हर कैटेगरी की, किसी भी, चाहे वो S T S C O B C कोई सा भी हो, पचास परसेंट तो महिलाएं को आपको खड़ा करना पड़ेगा सरपंचों में इनमें, ठीक है ना। वो आपने नोटिस भी किया होगा। दो सौ तैंतालीस ये क्या कहता है, इसमें कार्य कार्यकाल और इसकी अवधि है। हालांकि पाँच साल होती है, लेकिन दो सौ तैंतालीस ई के अंदर पंचायतों का कार्यकाल या अवधि दो सौ तैंतालीस ई में है। फिर अगर आप ये मत सोचना कि वो पाँच साल तक ही रहेंगे, अगर कार्यकाल पूर्ण होने से होने से पहले उनको अगर किसी भी संस्था को, चाहे वो सरपंच वाली संस्था हो, चाहे वार्ड पंच वाली हो, चाहे कोई सी भी हो, ग्राम सभा हो, चाहे gram panchayat हो, चाहे पंचायत समिति हो, कोई सी भी हो, अगर वो भंग किया जाता है तो भंग करने के बाद में ध्यान रखना छः महीने के अंदर अंदर वापस चुनाव कराने पड़ेंगे आपको। लेकिन छः महीने अगर बचे हैं, भाई एक साल बच गया और भंग हो गई पहले ही, तो छः महीने के अंदर वापस रिचुनाव कराने पड़ेंगे। और वो चुनाव जब कराएंगे तो वापस जो संस्था बैठेगी वो बाकी शेष अवधि के लिए बैठेगी। बस ऐसा मान लो कि छः महीने टाइम मिल गया और लास्ट छठे महीने में चुनाव करवाए, तो पीछे कितने कितने महीने बचेंगे, छः महीने। तो वो जो संस्था है सिर्फ छः महीने के लिए काम करेगी, उसके बाद वापस नई संस्था बैठेगी। ये प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। यानी कि कार्यकाल पूर्ण होने से पहले अगर आप किसी भी संस्था को भंग कर देते हो तो छः महीने के अंदर अंदर आपको चुनाव कराने पड़ेंगे। लेकिन जो विघटित संस्था है, जो नई संस्था बनी है विघटित होने के बाद में, उसका कार्यकाल शेष अवधि के लिए रहेगा। अगर तीन साल बच रहे हैं तो तीन साल का रहेगा, दो साल बच रहे हैं दो साल, एक साल तो एक साल। ये ना सोचें कि वापस से पाँच साल रहेगी, पाँच साल नहीं रहेगी, इसका जरूर ध्यान रखना, ठीक है। और दो सौ तैंतालीस एफ क्या कहता है, ये कहता है पंचायत सदस्यों की निरर्थता। निरर्थता का मतलब है अयोग्यताएं। तो भाई उम्र इक्कीस साल होनी चाहिए, प्लस घर में शौचालय बना हुआ होना चाहिए, ये है बहुत ज़रूरी। हालांकि एक बार बीच में पाँचवीं आठवीं पास का भी रखा था, लेकिन वो सब हटा दिया बाद में। अब चाहे अंगूठा छाप भी क्यों ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हाँ घर में शौचालय वो भी चालू होना चाहिए, क्योंकि खूब सारे लोग ऐसे हैं जो शौचालय बना देते हैं, बिल्डिंग वो छोटो मकान तो खड़ा कर दिया बट अंदर व्यवस्था ही नहीं करी हुई है, ऐसे खूब है, लेकिन वो चालू होना चाहिए, मैंने आगे लिख रखा है। बाकी दो सौ तैंतालीस के में राज्य निर्वाचन आयोग है जो इन सभी के लिए चुनाव करवाता है। इसका क्या काम है, चुनाव करवाता, आपको पता ही है। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। फिर दो सौ तैंतालीस आई, ये अपन ने पढ़ा था राज्यपाल वाले टॉपिक टाइम पर। राज्य वित्त आयोग हर हर पाँच वर्ष, ये हर क्यों लिख दिया, हर पाँच वर्ष में, ठीक है, हर पाँच वर्ष, हर पाँच वर्ष में राज्यपाल द्वारा इसका गठन किया जाएगा, ये आपको पता ही है, ये अपना राज्यपाल के साथ पढ़ लिया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अपन को पढ़ने पड़ेंगे, सारे पढ़ने की जरूरत नहीं, इतने तो पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। और मैं बात करी, मैंने टेबल जो लिखी है ना, यहाँ से झंडे गाड़ दोगे आप, इसको ढंग से पढ़ लेना। gram panchayat में कौन कौन आते हैं? gram panchayat में सरपंच साहब है, फिर उप सरपंच साहब है, फिर वार्ड पंच है। क्या योग्यताएं हैं? योग्यताएं तीनों के लिए कॉमन है, मैंने डॉट डॉट कर दिया है। उम्र 21 साल होनी चाहिए gram panchayat के लिए भी, पंचायत समिति सदस्य के लिए भी 21 साल, इसके लिए भी 21 साल। एक घर में स्वच्छ कार्यशील शौचालय होना चाहिए, तीनों के लिए होना चाहिए, ठीक है ना। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो है कि gram panchayat के अंदर सरपंच साहब या उप सरपंच या वार्ड पंच अपना त्याग पत्र किसे देंगे, छपेगा ये, ठीक है ना। तो वीडियो मैं रोजाना कहता रहता हूँ वीडियो पटवार, तो अब देख लो नौकरी लग जाएगी तो बड़ी पोस्ट है ये। ग्राम विकास अधिकारी, पहले इसको ग्राम सेवक कहते थे, है ना। ग्राम सेवक के बाद नाम हटा के उसको वीडियो कर दिया, विलेज डेवलपिंग ऑफिसर, यानी कि ग्राम विकास अधिकारी। और बैठक बहुत इंपॉर्टेंट है, छपा हुआ प्रश्न है ये, क्या कि gram panchayat की बैठक कितने दिनों से होगी? तो प्रत्येक पंद्रह दिन में कम से कम एक बार gram panchayat की बैठक होना कंपलसरी है। ऐसा मान लो महीने में दो बार, ठीक है ना, ओके। इधर आ जाओ, पंचायत समिति सदस्य जो होते हैं उसमें पंचायत समिति सदस्य सबसे नीचे होते हैं, सबसे बड़े प्रधान, उप प्रधान और पंचायत समिति सदस्य। अब एक प्रश्न, चलो ये तो प्रश्न हो गया कि इसमें कौन कौन शामिल होते हैं। अगला प्रश्न ये बनेगा कि पंचायत समिति जो होती है उसमें पदेन सदस्य कौन कौन होते हैं। ऐसा मान लो उसके मेंबर कौन कौन होते हैं। एक तो सभी ग्राम पंचायतों के सरपंच जो इस पंचायत समिति में आती है, जो इस पंचायत समिति में जो जो ग्राम पंचायतें आती है वहां के सरपंच साहब, और सभी विधायक, एमएलए, विधानसभा सदस्य बोल दो, चाहे हिंदी में लिखा आ सकता है विधानसभा सदस्य। आपको पता ही विधायक जी को क्या बोलते हैं अपन, विधानसभा सदस्य बोल दो चाहे विधायक बोल दो, इतना तो आप जानते ही होंगे ना, बिल्कुल, जिसको अपन शॉर्ट में एमएलए बोलते हैं, ठीक है। त्याग पत्र देगा प्रधान जी को, ये जितने बंदे प्रधान जी को देंगे, वरना फिर ऊपर से ऊपर देते जाएंगे। बैठक बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रत्येक माह में एक बार, ये तो पंद्रह दिन में एक बार, ये महीने में एक बार, हर महीने। जिला परिषद में सबसे बड़े होंगे जिला प्रमुख, एक जिला पर एक जिला परिषद होती है, उप जिला प्रमुख नीचे, इसके मेंबर कौन कौन होते हैं, प्रधान साहब, सभी पंचायत समितियों के प्रधान आ जाएंगे। एमपी, ये सांसद भी होते हैं, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आपसे पूछेगा क्या एमपी इसमें होते हैं, इसमें नहीं होते, इसमें नहीं होते। एमपी जो है यानी सांसद, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो जिला परिषद का सदस्य होता है, पंचायत समिति का नहीं होता। हालांकि एमएलए तो इसके भी होते हैं और एमएलए इसके भी होते हैं, ठीक है। ये त्याग पत्र देंगे जितने भी दोनों जने जिला प्रमुख को देंगे, और प्रत्येक तीन माह में एक बार इसकी बैठक होनी चाहिए, हर तीन माह में एक बार। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चार्ट है भाई, ढंग से इसको घोट के पी जाना।
कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये पांच सात समितियां हैं, मोटा मोटी देख लेना। पहले यह कि पंचायती राज प्रणाली का अध्ययन एवं सुधार करने के लिए कौन सी समिति बनी थी, तो बलवंत राय मेहता समिति बनी थी। उसके बाद में ये भी आ सकता है कि और कौन कौन सी समितियां हैं जो इसको सुधार के लिए या इसकी व्यवस्था को मांग करी थी, तो सादिक अली समिति है, गिरधारी लाल व्यास कमेटी है या समिति है, अशोक मेहता समिति है, जीवी के राव समिति है, लक्ष्मण सिंह समिति है, हरलाल सिंह खर्रा और पी के थुंगन, ये सारी की सारी समितियां हैं जिन्होंने पंचायती राज की व्यवस्था के लिए, पंचायत प्रणाली को सुधार करने के लिए ये समितियों ने काम किया था मिलके। कोई भी प्रश्न आएगा तो इससे बाहर नहीं जाएगा, एक बार रफली इसको इनको देख लेना। अब बात करते हैं भाई नगरीय स्वशासन की, बहुत ज़बरदस्त कैप्सूल है ये। देखो उसमें हुआ था तिहत्तरवां संविधान संशोधन gram panchayat वाला, है ना, लेकिन नगरीय स्वशासन में चौहत्तरवां संविधान संशोधन, समय तो वही है उन्नीस सौ बानवे, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को सेम डेट है, सेम टू सेम डेट है लोकसभा में, तेईस दिसंबर को उन्नीस सौ बानवे को राज्यसभा में, राष्ट्रपति सेम बीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को स्वीकृति देंगे और एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से नगरीय स्वशासन भी लागू हो जाएगा नगरों में, पहले गांव में किया था फिर नगरों में किया, ठीक है। और इसके लिए संविधान में आर्टिकल तो वही दो सौ तैंतालीस है, बट दो सौ तैंतालीस पी से लेके जेड जी, जेड जी, ठीक है ना, जैसे पी फिर Q R S T U V W X Y S है, जेड है ना, तो जेड उसके बाद में जेड के बाद में Z A Z B Z C Z E S करके अट्ठारह अट्ठारह आर्टिकल हो गए क्या, अट्ठारह अनुच्छेद, उसमें तो सोलह ही थे, इसमें अठारह अनुच्छेद है। और इसमें विषय या कार्य, इसमें कितने विषयों को शामिल किया गया, कितने कार्यों को शामिल किया गया, तो अट्ठारह विषयों या अठारह कार्यों को शामिल किया गया। बारहवीं अनुसूची उसमें ग्यारहवीं थी, भाग तो इसमें भी नौ ही है। तो ये सब बातें हैं। हिंदी में देखना चाहते हो तो ते और तलवार से लेके ये और यज्ञ च छः छः तक, ये भाई ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट है। नगरीय स्वशासन के आर्टिकल में और ग्राम पंचायतों वालों में थोड़ा सा फर्क है, ढंग से पढ़ लेना। डेट तो इसकी फिर भी सेम है। और ये भी त्रिस्तरीय होती है, नगर निगम, नगर परिषद और नगर पंचायत, ठीक है ना, वैसे दो ही मेन है। इसके अध्यक्ष को महापौर कहते हैं या मेयर कहते हैं, ठीक है ना, महापौर या मेयर, और इसके कहते हैं सभापति। हालांकि मैंने आगे और लिखा है, एक बहुत बेहतरीन फैक्ट है भाई, याद कर लेना, बहुत ज़बरदस्त फैक्ट है। वर्तमान में दस तो नगर निगम है, जैसे कि जयपुर में दो नगर निगम है, जोधपुर में दो नगर निगम है, कोटा में दो नगर, ये बड़े शहर है, इनमें दो दो नगर निगम है। अजमेर में एक है नगर निगम, बीकानेर में एक नगर निगम, उदयपुर में एक नगर निगम और भरतपुर में एक नगर निगम। कुल मिला के दस राजस्थान में नगर निगम है, छत्तीस नगर परिषदें हैं, एक सौ पचानवे नगर पालिकाएं हैं। अगर बात करें राजस्थान की पहली नगर पालिका की, तो वो थी भाई माउंट आबू, राजस्थान की पहली नगर पालिका। उसके बाद में सारी नहीं याद करनी। हालांकि ग्यारहवां नगर निगम प्रस्तावित है, दस तो हैं, ग्यारह प्रस्तावित है। अब तो पता नहीं कितने प्रस्तावित होंगे, क्योंकि जिले भी ज़्यादा बढ़ गए, अब वो कितने क्या व्यवस्था बैठती, नई सरकार हो गई, तो काफ़ी सारे चेंजेस और होंगे, लेकिन अभी अपने प्रश्न इसी में से आएगा, ठीक है। इसके अलावा एक टेबल बेहतरीन तैयार किया मैंने आपके लिए, छपेगा प्रश्न। नगर पालिका में जनसंख्या बीस हजार से ऊपर होनी चाहिए और एक लाख तक में एक नगर पालिका की स्थापना हो जाएगी। बीस हजार से ऊपर बट एक लाख से कम है, एक लाख तक, एक लाख से ऊपर नहीं। इसका जो अध्यक्ष होता है वो अध्यक्ष या सभापति कहलाता है, मेन, इसका जो मेन होता है। उसके अलावा उपाध्यक्ष और उपसभापति होते हैं, पार्षद होते हैं। जैसे गांव में सरपंच, उप सरपंच, वार्ड पंच, इनके अध्यक्ष बोल दो चाहे सभापति बोल दो, उपाध्यक्ष बोल दो चाहे उपसभापति बोल दो या पार्षद बोल दो। नगर परिषद की मैं बात करूं तो एक लाख से लेकर पांच लाख तक की पॉपुलेशन में एक नगर परिषद की स्थापना की जाती है। मेन सभापति, उपसभापति, पार्षद, ठीक है। और नगर निगम पांच लाख से ऊपर पॉपुलेशन होनी चाहिए, चाहे कितनी भी हो, वो उसमें नगर निगम होगा। तभी तो जयपुर, जोधपुर, इनमें नगर निगम को क्यों स्थापना की गई है, क्योंकि इसमें पॉपुलेशन पाँच लाख से ज़्यादा है। महापौर होता है इसका मेन, जिसको अपन मेयर भी बोलते हैं, उप महापौर और पार्षद। पार्षद सब में होते हैं, तीनों में पार्षद है, ठीक है। एक लाइन मैंने नीचे लिखी है, आपको सुना भी होगा आपने, बहुत ज़्यादा फेमस चर्चित मुद्दा रहा था। 11 फरवरी 2019 को विधानसभा में एक बिल पास हुआ और नगर पालिका संशोधन विधेयक पारित करके शैक्षणिक योग्यता का प्रावधान हटा दिया, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग अंगूठा छाप थे। तो प्रावधान कर दिया था दसवीं का कि भाई जो दसवीं पास है, और गांव वालों में कर दिया पांचवीं, आठवीं। अब गांव के ऐसे बिल्कुल ठेठ आदमी बैठा है अंगूठा छाप, पांचवीं पास नहीं है, तो ये प्रावधान हुआ। लेकिन कहा कि नहीं यार, गाँव वगैरह में, नगरों में ये सब नहीं होना चाहिए छोटे चुनाव में। तो दसवीं पास के प्रावधान को हटा के विधानसभा में एक नगरपालिका संशोधन विधेयक पारित किया 2019 को। और अब कोई इसमें किसी में भी, चाहे ग्राम का हो चाहे शहरी हो, दोनों ही निकाय के स्वशासन चुनाव के अंदर कोई शैक्षणिक योग्यता का प्रावधान नहीं है, ठीक है ना। ये जबरदस्त कैप्सूल है, एक भी प्रश्न आपके बीएसटीसी में दोबारा जाएगा नहीं। रीट के अंदर जब पढ़ाऊंगा तो कम से कम, कम से कम 10 घंटे की क्लास होगी, मतलब 10 क्लासें होगी ना, तब जाके टॉपिक फिनिश होगा। नस नस चेक करेंगे, लेकिन अभी बीएसटीसी के लिए इतना ही जबरदस्त कैप्सूल है, पढ़ के चले जाना, फिर फिर पढ़ेंगे, देखना आप एक बार फ्री हो क्या आओ, गाड़ते हैं झंडे रीट में, क्योंकि नंबर चाहिए 180 में से 180। चाहे रीट की तैयारी करो, चाहे सिविल सर्विस करो, चाहे फर्स्ट ग्रेड करो, चाहे सेकंड ग्रेड, थर्ड ग्रेड, किसी की भी करो, उसके बाद प्रश्न नहीं जाएगा। लेकिन बीएसटीसी में इस कैप्सूल से वाला प्रश्न नहीं जाएगा, ठीक है। फिर कैसा लगा सेशन जरूर कमेंट करना, बाकी बचे हुए टॉपिक आपके अभी आ रहे हैं, ठीक है, ओके।